कैल्शियम प्राप्त करने वाले शाकाहारी उत्पाद के बारे में सोचते ही सबसे पहली चीज़ दूध और उससे बने हुए प्रोडक्ट्स ही हमारे दिमाग में आते हैं। लेकिन आज के इस मिलावटी दौर में शुद्ध दूध पाना तो जैसे किसी बड़ी जंग को जीतने के बराबर हो गया है। दूध की बढ़ती मांग को देखते हुए कुछ लोग दूध में मिलावट करने लगे हैं। पहले के समय में मिलावट के लिए सिर्फ पानी मिलाया जाता था, लेकिन आज दूध में यूरिया और डिटर्जेंट जैसे हार्मफुल केमिकल मिलाए जाने लगे हैं। आपकी सेहत को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा कि आपको असली और नकली दूध में फ़र्क बताऊं। दूध में पानी की मिलावट पता लगाने के लिए दूध की कुछ बूंदों को किसी पत्थर या चिकनी लकड़ी पर गिराएं। दूध बहता हुआ नीचे की तरफ गिरे और उस पर सफ़ेद धार का निशान बन जाए तो शुद्ध दूध है और उसमें पानी नहीं मिला हुआ है। दूध में डिटर्जेंट का पता लगाने के लिए थोड़े से दूध को टेस्ट ट्यूब में लेकर ज़ोर ज़ोर से हिलाएं। यदि दूध का झाग काफ़ी देर तक बना रहे तो इसका मतलब दूध में डिटर्जेंट की मिलावट की गई है। अगर आपके पास टेस्ट ट्यूब ना भी हो तो आप पतली छोटी कांच की बॉटल यूज़ कर सकते हैं। दूध का असली स्वाद हल्का मीठा होता है, लेकिन यदि इसमें सोडा या फिर डिटर्जेंट की मिलावट की गई है तो ये स्वाद में हल्का सा कड़वा लगता है। इसके अलावा शुद्ध दूध हाथों के बीच रगड़ने पर चिकना नहीं लगता, लेकिन मिलावटी दूध को रगड़ने पर डिटर्जेंट जैसी चिकनाहट महसूस होती है। asli dudh ki pehchan ये भी है कि वह काफ़ी समय बाद भी अपना रंग नहीं बदलता, लेकिन नकली दूध कुछ समय बाद पीला हो जाता है। खुशबू से भी आप पता लगा सकते हैं कि दूध असली है या नकली। असली दूध की कोई खास महक नहीं होती है, लेकिन अगर दूध में कोई साबुन जैसी मनमोहक गंध आए तो समझ लीजिए कि दूध सिंथेटिक है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दुनिया में ज्ञान बहुत है और ज्ञानी भी, लेकिन काम का ज्ञान सिर्फ मैं ही दूंगी। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।